नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में वीवो T144 Watt vs. Tecno Camon 19 Neo का फुल डेप्थ कंपारिजन करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की। अब बात करते हैं वेट की तो T144 Watt में 182 Grams जबकि Camon 19 Neo में 195 Grams का वेट देखने को मिलता है। जो की T144 Watt से ज्यादा है। तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेर करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करे तो T144 Watt में AMO LED जबकि Camon 19 Neo में IPS LCD की डिस्प्ले मिलती है। अस्पेक्ट रेशियों दोनों फोन में सेम ही। 20 रेशियों नौ मिलता है। डिस्प्ले साइज की बात करे तो T144 Watt में 6.44 इंचर्स जबकि Camon 19 Neo में 6.8 इंचर्स मिलती है। डिस्प्ले रेशियों T144 Watt में 1080 by 2400 और Camon 19 Neo में 1080 by 2460 मिलता है। स्क्रीन तु बॉडी रेशियों T144 Watt में 84.49 प्रतिशत जबकि Camon 19 Neo में 84.72 प्रतिशत मिलता है। बात करें PPI डेंसिटी की तो T144 Watt में 409 प्रति इंच जबकि Camon 19 Neo में 395 प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्ज यानि विशेशता हैं की जो की मोबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है। अब बात करते हैं सब के पसंदीदा फीचर्ज कैमरा की। दोस्तों सबसे पहले बात करें Man Camera की तो T144 Watt में 3 कैमरा देखने को मिलता है। जिसमें की Primary Camera, Macro Camera और आखिर में Depth Camera देखने को मिलता है। बात करें विडियो कैमरा की तो दोनों फोन में 7 डिफरेंट टाइप के फीचर्ज मिल जाते हैं। अब बात करें Front Camera यानी की Selfie Camera की तो T144 Watt में Single Camera देखने को मिलता है। जिसमें की 3 different features मिलते हैं। और Camon 90 Neo में भी Single Camera देखने को मिलता है। जिसमें 4 different features मिलते हैं। अहीं अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते हैं। hardware में सबसे पहेले CPU जोकी speed के हिसाब से देखा जाये तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते हैं। GPU की बात करें तो, T144 Watt में Adreno 610 जबकि Camon 90 Neo में Mali G52 MC2 मिलता है। बात करें RAM की तो, T144 Watt में 3 variant देखने को मिलता है। जिसमें 4 GB, 6 GB, 8 GB की RAM मिलती है जबकि Camon 90 Neo में एक ही variant देखने को मिलता है। जिसमें 6 GB RAM मिल जाती है। बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो, T144 Watt में 3 variant देखने को मिलता है। जिसमें 128 GB, 128 GB, 128 GB की storage मिलती है जबकि Camon 90 Neo में एक ही variant देखने को मिलता है। जिसमें 128 GB storage मिल जाती है। expandable memory की बात करें तो, T144 Watt में अप टू 1 TB जबकि Camon 90 Neo में अप टू 512 GB है। operating system दोनों phone में Android V12 देखने को मिलती है। बाटरी की बात करें तो दोनों phone में 5000 mAh देखने को मिलती है। अई अब main feature को देखते हैं। colors की बात करें तो दोनों phone में same ही। तीन colors option देखने को मिलते हैं। सब information देखने के बाद बात करें प्राइस की तो, T144 Watt में तीन variant देखने को मिलते हैं। जिसमें की 4 GB RAM 128 GB storage के साथ 14,499 रूपीज। चे गीगाबाइट रेम 128 गीगाबाइट स्टोरेज के साथ 15,999 रूपीज आठ गीगाबाइट रेम 128GB स्टोरेज के साथ 17,999 रूपीस में मिलता है और बात करें Camon 19 Neo की तो उसमें एक ही वेरियंट मिलता है जो कि 6GB रेम 128GB स्टोरेज के साथ 12,999 रूपीस में मिलता है दोस्तों अब बात करते हैं प्रांजल कॉन्स यानि की फायदे और नुकसान की तो वीवो T144W में 7 फायदे और 6 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें Tecno Camon 19 Neo की तो उसमें 6 फायदे और एक नुकसान देखने को मिलता है फायदलि बात करें है रेज़ल्ट की तो, डिस्प्ले में T144W आगे है में कैमरा में T144W आगे है फ्रंट, सेल्फी कैमरा में दोनों फोन सेम ही है पायदेश में T144W आगे है दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले competitor phone की बात करें तो उसमें Xiaomi Redmi Note 10 है दुसरा Xiaomi Redmi Note 10 Pro है तीसरा Xiaomi Poco M3 है और last competitor phone की बात करें तो उसमें Vivo Y51 A है और ये सारे phone की details आपको description में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है ये आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना